यूँ तो आपने नेताओं को हमेशा वीआईपी कल्चर को ही फॉलो करते हुए देखा होगा, लेकिन कुछ विरले नेता हैं जो सादगी की मिसाल पेश कर समाज को एक संदेश देते हैं, साथ ही लोगों की आंख के तारे बन जाते हैं। कुछ ऐसा ही नज़ारा उस समय देखने को मिला जब Lucknow के ट्रांसपोर्ट ऑफिस में अपना लाइसेंस बनवाने पहुंचे और दूसरे लोगों के साथ लाइन में खड़े होकर अपना ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने लगे। मंत्री अशोक कटारिया को खुद के बीच पाकर लोग अचंभित रह गए। परिवहन मंत्री अशोक कटारिया ने खुद अपना फॉर्म भरा और लोगों के बीच लाइन में खड़े हो गए। इस दौरान उनके साथ अधिकारी मौजूद रहे। परिवहन मंत्री की सादगी इस तरीके की थी कि वहां पर उन्होंने एक आम नागरिक के तरीके से फोटो खिंचाया और सभी दस्तावेजों को खुद ही पूरा किया।
खुद का जो ड्राइविंग लाइसेंस है वो कहीं खो गया और इसलिए मुझे अपना ड्राइविंग लाइसेंस बनवा लेना चाहिए समय से। उसी के निमित्त मैं यहाँ आरटीओ ऑफिस आया और जैसे बाकी दुनिया के लाइसेंस बनते वैसे ही मुझे बनवाना चाहिए और वैसे ही मैंने बनवाया।
परिवहन मंत्री ने बदले हुए यातायात नियमों पर कहा कि जनता हमारी जागरूक हो रही है और लोग अब नए ट्रैफिक रूल्स को फॉलो कर रहे हैं और खुद की जान की कीमत समझ रहे हैं।
उत्तर प्रदेश के अंदर हमारी जनता धीरे धीरे इन यातायात नियमों को लेकर जागरूक हो रही है और मैं उत्तर प्रदेश के निवासी होने के नाते ये अच्छी तरह जानता हूँ कि हमारे नागरिक बहुत सरल, सहज और सज्जन और सच्चे हैं। हमारे उत्तर प्रदेश राज्य के जो नागरिक हैं वो बहुत ही अच्छे लोग हैं और वो धीरे धीरे इस अधिनियम को पूरी तरह स्वीकार करेंगे, क्योंकि यह जनता की जान बचाने के लिए है, यह जनता की जान को जोखिम में जाने से बचाने के लिए है। इसलिए जनता धीरे धीरे इसको स्वीकार भी कर रही है और करेगी भी।
इसके अलावा अशोक कटारिया ने कई दूसरे मुद्दों पर अपनी बात रखी, जैसे कि विरोधी दलों के नेताओं पर मुकदमा दर्ज होना, एनआरसी का मुद्दा, साथ ही परिवहन से जुड़ी दिक्कतों को जल्द ही सुधारने की बात कही। अपना लाइसेंस बनवाने के बाद अशोक कटारिया ने पूरे ट्रांसपोर्ट भवन का निरीक्षण किया और वहां जो कमियां मौजूद थी उसके लिए निर्देश दिए। इसके बाद वो वहां से दूसरे कामों के लिए रवाना हो गए। आपको बता दें कि अशोक कटारिया बेहद सामान्य परिवार से आते हैं। इनका जन्म बिजनौर जिले के एक बेहद छोटे गांव में हुआ था। इनके परिवार की कोई राजनीतिक पृष्ठभूमि नहीं रही है, लेकिन कटारिया की मेहनत ने उन्हें आज इस मुकाम पर पहुंचाया है। परिवहन मंत्री अशोक कटारिया के पिता खेती करते थे। अशोक बचपन में अपने पिता का हाथ उनके कामों में बटाया करते थे, लेकिन राष्ट्रीयता के प्रति अशोक कटारिया का झुकाव बचपन से था। इसी के चलते उन्होंने 1990 में अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ज्वाइन किया और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की शाखा के नियमित सदस्य रहे। उन्नीस सौ तिरानवे में कटारिया ने रुहेलखंड विश्वविद्यालय बरेली से अर्थशास्त्र और समाजशास्त्र विषय में स्नातक किया। इसके बाद उन्होंने आरएसएस के स्वयंसेवक रहते हुए बीजेपी के सहारे इस मुकाम तक पहुंचे। Lucknow से अनिल सैनी की रिपोर्ट।